Hello everyone, welcome to HVS studies. तो दोस्तों आज रहेगी ट्वेल्थ में और ट्वेल्थ में की जो थर्ड शिफ्ट है वो आपकी कंप्लीट हो चुकी है। तो आज की शिफ्ट में आपके जो भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं आज हम उनको फुल डिटेल के साथ कवर करेंगे। हर एक क्वेश्चन बिल्कुल रियल क्वेश्चन होने वाला है, हंड्रेड परसेंट रियल क्वेश्चन हैं जो आज हम कवर करने वाले हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। एनालिसिस की पीडीएफ पाने के लिए हमारा व्हाट्सएप ग्रुप रहेगा जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइडेड है। डेली 10 पीएम पे आपको जो एनालिसिस की पीडीएफ्स हैं वो प्रोवाइड कराई जाती हैं हमारे चैनल पे, तो आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को ज़रूर ज्वाइन कर लें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं हमारे पहले क्वेश्चन से। तो आज आपसे क्वेश्चन पूछा गया, Yakshagana dance is from which state of India. तो यक्षगाना नृत्य भारत के किस राज्य से है? तो इसमें कर्नाटका जो था ये आपका इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर था। एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन में हम करीब करीब 10 से 15 बार इस क्वेश्चन को कवर कर चुके हैं। आप यहाँ पे कर्नाटका देख सकते हैं, थर्ड स्टेट में यक्षगाना पहला ही हमारा रहेगा जो कि हम बहुत बार आपके पढ़ चुके हैं। अगर यहाँ पे कुछ डांस फॉर्म्स के रिवीजन की बात करी जाए जो कि आगे आने वाले जिनका भी एग्जाम है, शिफ्ट रहेंगी, उनके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है। तो जम्मू कश्मीर का रहेगा आपका रॉफ डांस, हिकट, मांजस, कुड़ डांडी नाच। झारखंड का रहेगा अलकप, कर्मा मुंडा, अग्नि झूमर, जनानी झूमर, मर्दाना झूमर, पाइका, फागुआ। कर्नाटका का आपका यक्षगाना हो जाएगा हुतारी, सुग्गी, कुनीथा और करगा। केरला का रहेगा ओतम तुल्लाल और कैथा कोटिला। महाराष्ट्र का आपका हो जाएगा लवानी, नकाटा, कोली, लेजिम, गाफा, धकीलाल और दशअवतार। मध्य प्रदेश की अगर बात करी जाए तो जवारा, मटकी, आडा, खड़ा नाच, पुलपति, गिरदा डांस, सेला लड़की और सेला भदोनी, ये आपके कहाँ के रहेंगे? मध्य प्रदेश के। मणिपुर के आपके हो जाएंगे, एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, डोल चोलम आपसे पूछा जा चुका है, थांग था इंपॉर्टेंट रहेगा, लाई हरोबा मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा, फुंग चोलम भी ऑलरेडी एग्जाम में आपका पूछा जा चुका है। मेघालय के आपके हो जाएंगे काशद शुक मेनसिम, नोंगक्रिम और लाहो। मिजोरम के हैं चिरऊ डांस, खुल्लम, चेलम, शोलकिन, चोएंगलेजोन और आपका जेंग टेलम। नागालैंड के आपके हो जाएंगे रंगमा, जेलिंग और सुरोलियन और गैथिंगलिम। ये कुछ इंपॉर्टेंट हमारे डांस फॉर्म्स हैं। बाकी 100 क्वेश्चन की डांस फॉर्म्स की एक सेपरेट वीडियो आपको कल को मॉर्निंग में 11 ए एम पे मिल जाएगी। उस वीडियो को आप बिल्कुल भी मिस ना करें, मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है आपके एग्जाम्स के लिए, जिसमें टोटल हमने 100 डांस को, जो डांस फॉर्म्स है 100 डांस को कवर किया है एग्जाम के लिए। सभी जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकते हैं वो सब आपको वहां पर मिल जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया, which among act was launched in 1919। तो 1919 में कौन सा अधिनियम शुरू किया गया था? तो उसमें आपको एक ऑप्शन में मिला था मोंटगू कैम्सफॉर्ड रिफॉर्म एक्ट, और यही आपका इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर था। ये भी हमारे रिवीजन का जो पोर्शन है, ये वाला हमारा पोर्शन है, यहीं से क्वेश्चन पूछा गया है आपका। 1919 में आप देख सकते हैं मॉन्टगू कैम्सफॉर्ड रिफॉर्म एक्ट आया था आपका, रोलेट एक्ट आया था और जलियांवाला बाग मैस्कर हुआ था। तो सेम एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन जो हम कवर करते हुए आ रहे हैं वहीं से आपके क्वेश्चंस एग्जाम्स में बन रहे हैं।
1857 में हुआ था रिवॉल्ट ऑफ 1857, 1878 में वर्नाकुलर प्रेस एक्ट आया, 1882 में इंडियन एजुकेशन कमीशन एक्ट और हंटर्स कमीशन आया, 1905 में पार्टीशन ऑफ बंगाल हुआ, 1906 में आपका ऑल इंडिया मुस्लिम लीग को स्टैब्लिश किया गया, 1909 में मॉर्ले, मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म एक्ट आया और इंडियन काउंसिल एक्ट आया, 1916 में आपका लखनऊ पैक्ट साइन हुआ, 1917 में चंपारण सत्याग्रह हुआ, 1927 में साइमन कमीशन आया, 1930 में सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट और फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुआ, 1931 में सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस और गांधी इरविन पैक्ट साइन हुआ, 1932 में Poona pact, third round table conference आपकी हुई थी। तो ये क्या है, हमारे कुछ इंडिपेंडेंस से रिलेटेड मूवमेंट्स हो जाएंगे जो कि सब आपको याद रखने हैं एग्जाम के लिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और भी शिफ्ट्स में आपको यहाँ से क्वेश्चंस एग्जाम्स में देखने को मिल जाएंगे। अब अगले क्वेश्चन पे बढ़ने से पहले हम आपको बताना चाहते हैं कि सिर्फ 79 रुपीज़ में आपको एक ई बुक प्रोवाइड कराई जा रही है जिसमें टोटल आपको 19 टॉपिक्स मिल रहे हैं। कुछ हमारे स्टैटिक जीके के टॉपिक्स हैं और कुछ हमारे करंट अफेयर 2022 के टॉपिक्स हैं। ये जो ई बुक है ये आपको अवेलेबल कराई गई है बाइलिंगुअल लैंग्वेज में, मतलब हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपको क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप डिस्क्रिप्शन में जाके इसको बाय कर सकते हैं। पेमेंट करने के बाद अगर आपको डाउनलोडिंग में कुछ भी इशू आता है तो नीचे हमारी जीमेल आईडी पे आप हमको डायरेक्टली मेल भी कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा। अगला क्वेश्चन फिर आपसे पूछा गया कि, अ, Muslim League was formed in which year, Muslim League की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो 1906। इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर था 1906। 1906 में स्टैब्लिश हुआ था ऑल इंडिया मुस्लिम लीग। यहाँ पे फिर फॉर्मेशंस की कुछ बात करेंगे तो इंडियन नेशनल कांग्रेस को 1885 में स्टैब्लिश किया गया। ऑल इंडिया मुस्लिम लीग आपका 1906 में स्टैब्लिश हुआ था। सेम क्वेश्चन एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन जो हमने डाली है वहीं से आपका पूछा गया है। सेम हम काफी टाइम से ये जो सेम स्लाइड है इसको कवर करते हुए आ रहे हैं और तीनों के तीनों क्वेश्चन अभी तक हमारे एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन से ही आपको मिले हैं। हिंदू महासभा को 1915 में स्टैब्लिश किया गया, Indian Council of Medical Research को 1911 में, आर्य समाज को 1875 में, ऑल इंडिया किसान सभा को 1936 में, हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन को 1928 में, इंडियन वुमेन्स एसोसिएशन 1917 में, Indian Industrial and Commercial Congress को 1920 में स्टैब्लिश किया गया, गदर पार्टी को 1913 में, अनुशीलन समिति को 1902 में, थियोसोफिकल सोसाइटी आपसे फर्स्ट शिफ्ट में पूछी गई थी 1875 में, स्वराज पार्टी 1923 में और फॉरवर्ड ब्लॉक को 1939 में स्टैब्लिश किया गया था। बाकी ये जो टॉपिक है हमारे फॉर्मेशन से रिलेटेड, इन टॉपिक्स की आपको सेपरेट वीडियो भी चैनल पे ऑलरेडी प्रोवाइडेड है। आपको डिस्क्रिप्शन में एक Playlist मिलेगी ALL STATIC GK topic के नाम से, उस Playlist में आपको सारे टॉपिक्स प्रोवाइडेड हैं।
अगला क्वेश्चन फिर आपसे पूछा गया, who won the French Open 2022 title. तो फ्रेंच ओपन 2022 का खिताब किसने जीता है? तो इसमें मेल में मेंस में राफेल नडाल ने और फीमेल में ईगा स्विटेक ने। और ये हमारी स्लाइड रहेगी जिसको हम काफ़ी टाइम से कवर करते हुए आ रहे हैं, काफ़ी टाइम से आपको प्रोवाइड करा रहे हैं। और हमने आपको बताया भी था स्टार्टिंग में कि आपके जो ग्रैंड स्लैम्स हैं वहाँ से आपको क्वेश्चन ज़रूर देखने को मिलेगा। अगर यूएस ओपन की बात करी जाए तो कार्लोस अल्कराज ने मैन में स्पेन से और फीमेल में ईगा स्विटेक पोलैंड से जीता है। विंबलडन जो जीता गया आपका वो नोवाक जोकोविक ने सर्बिया से और फीमेल में आपका एलिना राइबेकिन कजाकिस्तान से। फ्रेंच ओपन जो आपसे पूछा गया एग्जाम में, मेल में आपका राफेल नडाल स्पेन से बिलोंग करते हैं और फीमेल में ईगा स्विटेक जो कि आपकी पोलैंड से बिलोंग करती हैं। ऑस्ट्रेलिया ओपन जीता गया था राफेल नडाल के ही द्वारा और फीमेल में एशले बार्टी जो कि ऑस्ट्रेलिया से हैं। जो ऑस्ट्रेलियन ओपन और यूएस ओपन होते हैं ये होते हैं आपके हार्ड कोर्ट पे, जो फ्रेंच ओपन होता है ये होता है क्ले कोर्ट पे, और जो विंबलडन होता है ये आपका ग्रास कोर्ट पे खेला जाता है। तो ये हमारे क्या रहेंगे सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं हमारे ग्रैंड स्लैम से। बाकी और जो ग्रैंड स्लैम्स हैं ये भी क्वेश्चंस आपके आगे आने वाली शिफ्ट में आपको जरूर देखने को मिलेंगे। अगला क्वेश्चन फिर आपसे पूछा गया, Dilwara temples are related to which religion. Dilwara मंदिर किस धर्म से संबंधित है? तो इसमें जैन आपका करेक्ट आंसर था। दिलवारा टेम्पल का पूरा, पूरा नाम ही क्या है? तो दिलवारा जैन टेम्पल ही पूरा नाम रहेगा आपका दिलवारा टेम्पल का। तो जो जैन रिलीजन है, रिलीजन है उससे रिलेटेड ये आपका टेम्पल हो जाएगा। अगर टेम्पल्स की हम बात करें तो कुछ टेम्पल्स को कवर करते हैं। यहाँ पे बिल्डर्स को भी हमने डाला हुआ है, लेकिन हम यहाँ पे टेम्पल और उनकी लोकेशन को कवर करेंगे। लिंगराज टेम्पल आपका कहाँ पे है? उड़ीसा में। जगन्नाथ टेम्पल भी उड़ीसा में ही लोकेटेड है। खजुराहो टेम्पल मध्य प्रदेश में रहेगा आपका। Sun temple, Konark sun temple भी आपका उड़ीसा में। अगर आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए कि टेम्पल सिटी ऑफ इंडिया किसको बोला जाता है, तो वो उसमें आपका करेक्ट आंसर होगा भुवनेश्वर उड़ीसा, क्योंकि उड़ीसा में आपको बहुत ज्यादा टेम्पल्स हैं जो कि मिलेंगे। टेराकोटा टेम्पल है वेस्ट बंगाल में, बृहदीश्वरा टेम्पल तमिलनाडु में रहेगा, कामाख्या टेम्पल आसाम में है, रंगन स्वामी टेम्पल है तमिलनाडु में, दिलवारा जैन टेम्पल राजस्थान में। यहाँ पे आपको जैन जो है वो आपको पहले से ही मिलेगा क्योंकि ये पूरा नाम जो टेम्पल का रहेगा वो जैन टेम्पल ही है। फिर महाबलीपुरम टेम्पल है तमिलनाडु में, काली टेम्पल वेस्ट बंगाल में और एंकर what temple जो कि दुनिया का सबसे बड़ा टेम्पल है ये आपको मिलेगा कंबोडिया देश में। और ये आपका राजा सूर्यवर्मन सेकंड जो थे उनके द्वारा इस टेम्पल को बनवाया भी गया था। फिर अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया, which among is the highest peak of West Bengal state. तो इनमें से कौन सा पश्चिम बंगाल राज्य की सबसे ऊंची चोटी है? तो संदकफू, संदकफू जो है ये आपको ऑप्शन में मिला होगा, ये क्या रहेगी आपकी हाईएस्ट पीक है वेस्ट बंगाल स्टेट की।
फिर एक क्वेश्चन, बिल्कुल इजी क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि fundamental duties comes under which article of the Indian constitution. तो मौलिक कर्तव्य भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत आते हैं? तो आर्टिकल 51 ए इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर था। आर्टिकल 51 ए के अंडर आते हैं आपकी fundamental duties. Fundamental duties present time में कितनी है हमारी? तो 11 फंडामेंटल ड्यूटीज रहेंगी। स्टार्टिंग में हमारी 10 फंडामेंटल ड्यूटीज थी जिनको फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू 1976 के थ्रू ऐड किया गया था इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में, और जो हमारी इलेवेंथ फंडामेंटल ड्यूटी है उसको बाद में ऐड किया गया, अमेंड किया गया eighty sixth amendment act of 2002 के थ्रू। तो ये इंपॉर्टेंट रहेगा फंडामेंटल ड्यूटीज का। फंडामेंटल ड्यूटीज को हमने कहां से बोरो किया है ये भी आपसे एग्जाम में पूछा जाता है। तो यूएसएसआर मतलब रशिया से हमने बोरो किया है फंडामेंटल ड्यूटीज को। अब आर्टिकल्स की अगर हम बात करें तो ये रहा आपका आर्टिकल 51 ए जो कि फंडामेंटल ड्यूटी से रिलेटेड है। तो एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन जो हम प्रोवाइड करा रहे हैं वहां से आपको सारे क्वेश्चंस मिल रहे हैं। आर्टिकल 47 में हमारा आता है duty of the state to raise the level of nutrition, standard of living and to improve public health. 49 में आता है protection of monument, place and objective, object of natural importance. 50 में आता है separation of judiciary from the executive. 51 में promotion of international peace and security. Article 63 में आता है वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। 64 में आते हैं vice president to be the ex officio chairman of council of state. 66 में इलेक्शन ऑफ वाइस प्रेसिडेंट। 76 में आता है अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया। 79 में आते हैं कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पार्लियामेंट। फिर 80 में आता है कंपोजिशन ऑफ राज्यसभा। 81 में आता है कंपोजिशन ऑफ लोकसभा। 83 में आपका ड्यूरेशन रहेगा हाउसेज ऑफ पार्लियामेंट का। तो ये कुछ हमारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जो कि आपको ध्यान रखने हैं। बाकी आर्टिकल्स की एक सेपरेट वीडियो है जो कि आपको चैनल पे मिल जाएगी, आप उसको देख सकते हैं, जिसमें हमने सारे इंपॉर्टेंट जो आर्टिकल्स हैं हमारे उनको कवर किया हुआ है, उनको प्रोवाइड कराया है आपको, क्योंकि आर्टिकल्स से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन हैं जो कि आपके एग्जाम्स में बन रहे हैं। आज की शिफ्ट में भी दो क्वेश्चन हैं आपके आर्टिकल से जो कि पूछे गए हैं, एक अभी हमने कवर कर लिया, एक हम आगे और अभी देखेंगे। फिर एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया, name the factory where Bhopal gas disaster happened. तो उस कारखाने का क्या नाम था, नाम बताइए जहां भोपाल गैस आपदा हुई थी। तो वो था आपका Union Carbide Corporation. Union Carbide Corporation जो था ये एक कंपनी थी आपकी, कहाँ की, अमेरिका की एक कंपनी रहेगी, और इसकी ही फैक्ट्री थी जहां पे ये जो ट्रेजिडी थी ये आपकी हुई थी, और ये आपका तीन दिसंबर, थ्री दिसंबर 1984 में हुआ था। इसका ईयर जो रहेगा इसको आप जरूर याद रखें क्योंकि एग्जाम में हो सकता है कि आपको एग्जाम में आगे मिल जाए। फिर एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया, which one is not a bacterial disease, तो कौन सा जीवाणु रोग नहीं है। इसमें आपको रेबीज ऑप्शन में मिला था, पलाग था आपका, कोलेरा था, रेबीज था। तो इसमें रेबीज जो था ये आपका करेक्ट आंसर था क्योंकि रेबीज जो है एक आपकी वायरल डिसीज रहेगी।
अब यहाँ पे जो ये हमारी डिसीजेज होती हैं जो अलग-अलग होती हैं, चार चीज़ें होती हैं इसमें जो कि आपको याद रखनी है। एक तो बैक्टीरिया से होती है, एक वायरस से होती है, एक होती है प्रोटोजोआ से और एक होती है फंगाई से। इन चारों को एक बार कवर करते हैं। तो बैक्टीरिया से होने वाली जो हमारी डिसीजेज हैं वो आपकी हो जाएंगी tetanus, typhoid, tuberculosis, diphtheria, pneumonia, leprosy और सिफिलिस। वायरल डिसीज जो वायरस से होने वाली हमारी डिसीज होंगी उसमें आती हैं आपकी small pox, common cold, mumps, influenza, Covid nineteen, AIDS और पोलियो। प्रोटोजोआ से होने वाली बीमारी हो जाएंगी हमारी मलेरिया, लेशमनेसिया, एमोबेसिया, छगास, टॉक्सोप्लाज्मोसिस। जो फंगस से होने वाली डिसीज है हमारी फंगई डिसीज है, उसमें आपका आता है कैंडिडियासिस, आपका क्रिप्टोकोकल मेनिंडियासिस, रिंगवॉर्म्स, हिस्टोप्लाज्मोसिस और म्यूक्योरी म्यूकोसिस, एस्परगिलोसिस। ये सब क्या है आपकी हमारी डिसीजेज हो जाएंगी जो कि अलग-अलग आपकी होने वाली डिसीजेज हो जाएंगी, जहां से आपका ये क्वेश्चन जो है आज का पूछा गया है। फिर एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि Lachha Maharaj is related to which dance form. तो लच्छा महाराज का संबंध किस नृत्य शैली से है? तो बेसिक क्वेश्चन है, कथक से रिलेटेड हो जाएंगे। कथक डांस परफॉर्म करते हैं। कथक कहाँ का क्लासिकल डांस है? तो ये उत्तर प्रदेश का रहेगा। अगर फेमस डांसर्स की हम बात करें तो 100 क्वेश्चंस की एक सेपरेट वीडियो आपको फेमस डांसर्स की हमारे चैनल पे ऑलरेडी प्रोवाइड कराई जा चुकी है, आप उसको जरूर देख लें, क्योंकि आज की तीनों शिफ्ट में डांसर से क्वेश्चन मिला है आपका, कल की तीनों शिफ्ट में मिला था डांसर से क्वेश्चन और परसों की भी तीनों शिफ्ट में डांसर से क्वेश्चन देखने को मिला है। तो इसलिए इस टॉपिक को तो आप अच्छी तरीके से जरूर तैयार करें। तो रुक्मिणी देवी अरुंदले हैं भरतनाट्यम से, पंडित बिरजू महाराज कथक से, केलूचरण महापात्रा उड़ीसी से, गुरु बिपिन सिंह मणिपुरी से, वेम्पति चिन्ना सत्यम कुचिपुड़ी से, पद्म सुब्रमण्यम भरतनाट्यम से, मृणालिनी साराभाई कथकली और भरतनाट्यम से, शोभना नारायण कथक से, सोनल मानसिंह भरतनाट्यम और उड़ीसी से, श्रीमंता शंकरदेव सत्रिया से, के के अम्मा और कनक रिले मोहिनीअट्टम से, राजा रेड्डी और राधा रेड्डी कुचिपुड़ी से, माधवी मुदगल उड़ीसी से और गोपी कृष्ण रहेंगे कथक से। बाकी जो क्वेश्चंस हैं उनके लिए आपको सेपरेट वीडियो जरूर देखनी है, क्योंकि एग्जाम में आपको क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं। फिर एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया, what is the official language of Bangladesh. तो बांग्लादेश की राजभाषा कौन सी है? तो उसमें बंगाली जो था ये आपको ऑप्शन में मिला था, बंगाली जो था आपका इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर था। हमने आपको स्टार्टिंग में बताया कि आर्टिकल 51 ए आपसे पूछा गया था, एक क्वेश्चन और आर्टिकल से आपका पूछा गया है जो कि है आपका attorney general of India comes under which article. Bharat का जो महान्यायवादी होता है वो कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? तो इसमें आर्टिकल 76 जो था आपका इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर था। तो दो आर्टिकल से क्वेश्चन आज की शिफ्ट में आपसे पूछे गए हैं। यहाँ पे कुछ और इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स को एक बार कवर कर लेते हैं। तो protection of life and personal liberty आता है आर्टिकल 21 में, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ विलेज पंचायत रहेगा आर्टिकल 40 में, यूनिफॉर्म सिविल कोड है आर्टिकल 44 में, promotion of international peace and security है आर्टिकल 51 में, इंपीचमेंट ऑफ प्रेसिडेंट आर्टिकल 61 में। ये सेम क्वेश्चन यहाँ पे attorney general of India article 76 से। तो ये जो क्वेश्चन है हमारा ये हमने अलग-अलग स्लाइड में जो एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है वहां पे काफी बार हमने कवर किया हुआ है।
जॉइंट सिटिंग जो होती है दोनों हाउसेस की वो आर्टिकल 108 में आती है। डेफिनेशन ऑफ मनी बिल है आर्टिकल 110 में। Establishment and constitution of supreme court article 124 में। जो सेकंड शिफ्ट हुई है आज की, पिछली शिफ्ट हुई है, उसमें सेम क्वेश्चन आपका पूछा गया है। Supreme court to be a court of record आता है 129 में। Comptroller and auditor general of India article 148 के अंडर आते हैं। आपको हो सकता है कि जो कैग ऑफिसर है इसका जो क्वेश्चन है ये आपको आगे कल की शिफ्ट में देखने को मिल जाए। आगे जो हमारा अगला क्वेश्चन है उसको देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पे ये क्वेश्चन आपका रिपीट हो गया कि Muslim League was formed in which year, Muslim League की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो 1906, 1906 में स्टैब्लिश किया गया था मुस्लिम लीग को। ये हमने पीछे भी कवर कर लिया, ये गलती से दोबारा जो है क्वेश्चन आपका रिपीट हो गया है। फिर एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया विच सी, यहाँ पे सी की जगह आपको ओशियन मिला होगा, which ocean separates the North America from Europe, तो कौन सा समुद्र है जो कि उत्तर अमेरिका को यूरोप से अलग करता है? तो इसमें अटलांटिक ओशन जो था, इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर था। अटलांटिक ओशन जो है ये सेपरेट करता है नॉर्थ अमेरिका को यूरोप से। अगर सेपरेशन की बात करी जाए तो 8 डिग्री चैनल जो रहेगा आपका, ये सेपरेट किस किस को करता है? तो मिनिकॉय आइलैंड और लक्षद्वीप, इन दोनों को सेपरेट किया जाता है मालदीव से। 9 डिग्री चैनल के थ्रू मिनिकॉय आइलैंड और लक्षद्वीप को सेपरेट करते हैं। 10 डिग्री चैनल के थ्रू अंडमान जो आइलैंड है ये आपका निकोबार आइलैंड से सेपरेट होता है। पाल्क स्ट्रेट जो रहेगा इंडिया और श्रीलंका को सेपरेट करता है। रेड क्लिफ लाइन जो है ये इंडिया और पाकिस्तान को सेपरेट करता है। मैकमोहन लाइन इंडिया और चाइना को सेपरेट करता है। अराकन माउंटेन्स इंडिया और म्यांमार को सेपरेट करते हैं। काली रिवर इंडिया और नेपाल को सेपरेट करते हैं। दुरंद लाइन पाकिस्तान और अफगानिस्तान को सेपरेट करता है। तो ये आपकी सेपरेशन है कुछ इंपॉर्टेंट जो कि आपको ध्यान रखनी है। फिर एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि solid carbon dioxide is also known as, तो ठोस जो कार्बन डाइऑक्साइड है उसके रूप में, में भी जाना जाता है, किस रूप में भी जाना जाता है इसको? तो इसको ड्राई आइस के नाम से भी जाना जाता है। CO2 इसका फॉर्मूला रहेगा। आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि ड्राई आइस का फॉर्मूला क्या होता है, तो CO2 ही उसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड। फिर एक क्वेश्चन आपसे बुक्स एंड ऑथर का पूछ लिया गया कि who is the author of the book I too had a love story, तो I too had a love story पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसमें रविंद्र सिंह जो था, ये क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर था। रविंद्र सिंह की बुक रहेगी आपकी I too had a love story. अगर बुक्स एंड ऑथर्स की बात करी जाए तो गांधी असेसिन जो है ये आपकी धीरेन्द्र कुमार झा की बुक रहेगी। Indomitable a working woman notes on life ये अरुंधति भट्टाचार्य की बुक रहेगी। बोस दी अनटोल्ड स्टोरी है चंद्रचूर घोष की। The legend of Birsa Munda रहेगी तुहीन सिन्हा और अंकिता वर्मा की। The ten trillion dollar dream है सुभाष, सुभाष चंद्र गर्ग की। A little book of India celebrating 75 years of independence है रस्किन बॉन्ड की। फियरलेस गवर्नेंस है किरण बेदी की। ऑपरेशन खात्मा आरसी गंजू और अश्विनी भटनागर की। गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा है नवदीप सिंह गिल की। तो ये हमारी सब क्या है, बुक्स हो जाएंगी हमारी, जो कि आपको ध्यान रखनी है।
बाकी बुक्स का सेपरेट जो वीडियो है आप उसको जरूर देख लें। फिर एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया, who among the following is not a tabla player, निम्नलिखित में से कौन तबला वादक नहीं है। तो इसमें जो ऑप्शंस थे उसके हिसाब से आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शंस हमको इस क्वेश्चन के नहीं मिल पाए हैं, तो इसलिए जो आंसर है वो हम यहाँ पे नहीं मार्क कर पाए। एक क्वेश्चन फिर आपसे पूछा गया, who appointed Iltutmish as the governor of Badaun. तो इल्तुतमिश को बदायूं का गवर्नर किसने नियुक्त किया था? तो वो कुतुबुद्दीन ऐबक। इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर था। अब musicians related to musical instrument की यहाँ पे बात की गई है, तो इसकी एक सेपरेट वीडियो है जिसमें हमने 120, 120 क्वेश्चंस को कवर किया है। तो उसकी अगर आपने सेपरेट वीडियो को नहीं देखा है तो आप उस वीडियो को ज़रूर देख लें, आपको एग्जाम्स में क्वेश्चन लगातार वहां से मिल रहे हैं। अगर म्यूजिशियंस की बात करें तो रविशंकर हैं, सितार प्ले करते हैं, शिव कुमार शर्मा संतूर प्ले करते हैं, सजाद हुसैन सुरबहर प्ले करते हैं, जिया मोहिद्दीन खान बीना प्ले करते हैं, असद अली खान रुद्र वीणा प्ले करते हैं, पंडित विश्व मोहन भट्ट मोहन वीणा के इन्वेंटर हो जाएंगे, शकूर खान और पंडित राम नारायण सारंगी प्ले करते हैं, ब्रजभूषण काबरा गिटार प्ले करते हैं, कृष्ण राम चौधरी और अली अहमद हुसैन शहनाई प्ले करते हैं, हरि प्रसाद चौरसिया और पन्नालाल घोष फ्लूट प्ले करते हैं, जाकिर हुसैन, अल्लाह राखा, सबीर खान और पंडित किशन महाराज तबला प्ले करते हैं, बुद्ध आदित्य मुखर्जी सितार प्ले करते हैं और रमेश मिश्रा सारंगी प्ले करते हैं। तो ये कुछ हमारे फेमस म्यूजिशियंस हो जाएंगे। बाकी जो इसकी टॉपिक की सेपरेट वीडियो है आप उसको जरूर देख लें। फिर एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया, which element is denoted by H in periodic table. तो आवर्त सारणी में किस तत्व को H द्वारा दर्शाया गया है? तो H किसका सिंबल है? तो हाइड्रोजन। ये तो बिल्कुल बेसिक इजी क्वेश्चन है, अगर जिसको ज्यादा नॉलेज भी नहीं होगी एग्जाम की वो भी इस क्वेश्चन को बिल्कुल सही कर आएगा। फिर एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि India's first electronic manufacturing cluster EMC was established in which state. तो भारत का पहला इलेक्ट्रॉनिक जो मैन्युफैक्चरिंग क्लस्टर है वो किस राज्य में स्थापित किया गया था? तो इसमें कर्नाटका जो था ये आपका करेक्ट आंसर था। ये आपका करंट अफेयर का 2023 का करंट अफेयर का ही आपका क्वेश्चन रहेगा। फिर एक क्वेश्चन आपसे आया लोसर फेस्टिवल से, according to which calendar Losar festival is celebrated every year. तो अनुसार तो कौन से कैलेंडर के अनुसार हर साल लोसर महोत्सव मनाया जाता है? तो इसमें तिब्बत जो था आपका इस क्वेश्चन में ऑप्शन था, वही आपका इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर था। थोड़ा क्वेश्चन की लैंग्वेज हो सकती है आपको अलग मिली हो, लेकिन आंसर जो था वो आपको तिब्बत रहेगा। फिर एक क्वेश्चन स्टूडेंट के द्वारा बताया गया है कि which is the second most spoken language in India. तो भारत में दूसरी सबसे ज़्यादा बोले जाने वाली भाषा कौन सी है? तो वो आपकी बंगाली रहेगी। बंगाली क्या है, दूसरे नंबर पे सबसे ज़्यादा बोली जाती है इंडिया में। अब यहाँ पे फेस्टिवल्स की बात हुई है तो कुछ फेस्टिवल्स को कवर करते हैं। आज की शिफ्ट में फेस्टिवल पूछा गया है आपका तीनों शिफ्ट में, कल की भी तीनों शिफ्ट में आपके फेस्टिवल्स आए थे। तो फेस्टिवल्स भी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिससे एग्जाम्स में हर शिफ्ट में क्वेश्चन देखने को मिल रहा है।
आंध्र प्रदेश के फेस्टिवल्स हैं युगाडी, डेक्कन फेस्टिवल और ब्रह्मोत्सवम। अरुणाचल प्रदेश के हैं रेह, बुरीबूत, म्योको, द्री, पोंगटू, लोसर, मुरुंग, सोलंग, मोपिन और मोम्पा फेस्टिवल। आसाम के हो जाएंगे अंबुबची, बोगाली बिहू, बैसागु और दिहिंग पटकई। हिमाचल प्रदेश के हैं रक्षधूमनी गोची फेस्टिवल। मेघालय के हैं नोंगक्रिम, खसिस, वंगला, शाद शुक्र। तेलंगाना के रहेगा बोनालू, भटुकुम्मा, युगाडी, कोताकोंडा, जतारा। तमिलनाडु के हैं पोंगल, थाईपुसम, नत्यांजलि, जलीकट्टू। राजस्थान के हो जाएंगे घंगौर, बूंदी, डेजर्ट, मत्स्य और शेखावती। गोवा के फेस्टिवल्स हैं आपके लधैना, Fontainhas festival of art, sunburn festival, Mando, Ghumot fest और चिकलकलो। तो ये हमारे इंपॉर्टेंट फेस्टिवल्स हैं। फेस्टिवल्स की सेपरेट वीडियो आपको एक चैनल पे मिल जाएगी, आप उसको ज़रूर देख लें। फिर एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि dribbling term is related to which sports. तो ड्रिबलिंग जो शब्द है ये किस खेल से संबंधित है। इसमें बास्केटबॉल जो था इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर था। अगर स्पोर्ट्स टर्म की बात करी जाए तो बास्केटबॉल की और कुछ टर्म्स होती हैं, जैसे फ्री थ्रो हो गया, कॉमन फाउल हो गया, अंडर हेड हो गया, टेक्निकल फाउल हो गया और ओवर हेड हो गया। बेसबॉल्स की हो जाएंगी आपकी पिंचिंग हो गया, होम रन हो गया, बेस रनर हो गया, परफेक्ट गेम हो गया, स्ट्राइक हो गया और पुट आउट हो गया। बैडमिंटन के हैं आपके shuttlecock, double fault, forehand, backhand, hit, net और लव। बॉक्सिंग के हो जाएंगे आपके ring stoppage, bladder, bout, brawler, buckle, canvas, eight count, glass jaw, haw maker, mauler, plodder और साउथ पो। ब्रिज गेम के आपके हो जाएंगे master point, perfect deal, dummy और ट्रम्प। क्रिकेट के आपके हो जाएंगे बेल, एशेज, गुगली, हुक और ग्लांस। तो ये क्या है आपके कुछ इंपॉर्टेंट स्पोर्ट्स टर्म आपके हो जाएंगे जो कि आपको ध्यान रखने हैं। ये टॉपिक भी एग्जाम का इंपॉर्टेंट टॉपिक है। पहला ही क्वेश्चन अभी इस शिफ्ट में देखने को मिला है स्पोर्ट्स टर्म से। बाकी जो टॉपिक रहेगा इंपॉर्टेंट रहेगा। हर एक टॉपिक की सेपरेट वीडियो आपको मिल रही है हमारे चैनल पे। आपको जो Playlist है ALL STATIC GK topic के नाम से, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। उस Playlist में आपको सारे टॉपिक्स मिल जाएंगे, वहां से आप देख सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। इसी तरीके से हर शिफ्ट की एनालिसिस आपको हमारे चैनल पर मिलती है। अगर आपको पीडीएफ पानी हो तो पीडीएफ का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइडेड है ग्रुप का। आप डिस्क्रिप्शन में जाके जो हमारी पीडीएफ, जो व्हाट्सएप ग्रुप है उसको ज्वाइन कर लें। 10 पीएम पे आपको तीनों शिफ्ट की जो पीडीएफ्स हैं वो प्रोवाइड कराई जाएंगी। धन्यवाद।